हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शिखा है और मैंने लिया है thirty days weight lose challenge, जो कि मैं बिना एक्सरसाइज, बिना किसी डाइट के अपना वेट लूज़ कर रही हूँ। बहुत ही तेज़ी से वेट लूज़ हो रहा है, आप सच मानिए अगर मेरी बात को तो मैं बहुत सारी चीज़ें लेती हूँ, लेकिन सब घरेलू हैं और बहुत सारी कहने में बहुत सारी, लेकिन जब आप अपने किचन में जाएंगे और जब आसपास डिब्बों में सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी ना, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। देखिए करना क्या है, जीरा, सौंफ, अजवाइन, मेथी को आप भिगो दीजिए और आपको एक एडिशनल चीज़ आपको मंगानी होगी, वो होगी सब्जा सीड। जी हाँ, सब्जा सीड आप मंगवा लीजिए ऑर्डर करके, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, मात्र एक सौ तेरह रुपये का डिब्बा मैंने मंगाया था और उसमें मैं कलौंजी डालती हूँ। अब ये सब चीज़ें मैंने एक साथ स्टार्ट नहीं करी थी, मैंने आपको पहले भी बता चुकी हूँ कई वीडियो में, मैंने धीरे धीरे चीज़ों को बढ़ाया है। पहले मैं एक दो चीज़ें डालती थी, फिर जैसे जैसे मैं उसको रिसर्च करती गई इन चीज़ों पे, वैसे वैसे मैं चीज़ें बढ़ाती चली गई। तो सब्जा सीड और कलौंजी को भिगो दीजिए, सुबह आराम से आप इन चीज़ों को गर्म कर लीजिए। आप जितना भी गर्म पीना चाहते हैं, चाहे चाय की तरह चाहे गुनगुना, मैं गुनगुना पीती हूँ और इन सबको मैं आराम से सुबह पी लेती हूँ। और जो सुबह मैं ऐड करती हूँ अपने डाइट में, वो ये है सहजन की पत्तियाँ। सहजन की पत्तियों के बहुत सारे फ़ायदे मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ। और अभी मैंने नया ऐड करा है एक कोई फ्रूट लेना, वो मैं अपने इनर बॉडी हेल्थ के लिए ले रही हूँ। इसका मतलब मोटापे से और पतले होने से कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि थोड़ा जब वेट लूज़ होता है तो आपको कहीं ना कहीं कमज़ोरी लगना शुरू होती है। तो इस कमज़ोरी को पूरा करने के लिए मैं एक फल अपने डाइट में ले रही हूँ। तो ये सब चीज़ें मुझे बहुत फ़ायदा कर रही। I hope अगर आप भी इन सब चीज़ों को करेंगे ना तो आप अपनी बॉडी में चेंज पाएंगे। और ये थर्टी डेज़ का चैलेंज मैंने लिया था, आज मेरा ट्वेंटी सिक्स डे है। अब चार ही दिन सिर्फ बचे हैं और रिज़ल्ट मुझे काफ़ी दिख रहा है। और इसके बाद भी मैं इस चीज़ों को जारी रखूँगी, लेकिन और भी चीज़ें इसमें ऐड करूँगी, वो खाने में नहीं होगी पक्का, वो होगी एक्सरसाइज या टहलना, क्योंकि अब मौसम थोड़ा थोड़ा अच्छा होने लगा है, सर्दियाँ जा रही हैं, तो इस हिसाब से मैं अपना रूटीन चेंज करूँगी। और मैंने आपको बताया था मैं अपनी स्किन का भी ख्याल रख रही हूँ, क्योंकि मेरी बहन की इंगेजमेंट है, उसके लिए मुझे पतला तो दिखना ही है, सुंदर भी दिखना है, तो मैं कुछ ना कुछ अपने चेहरे पे भी आजकल चीज़ें करती रहती हूँ, जिससे मुझे उससे भी फ़ायदे दिख रहे हैं। तो आपको मैं बता दूं, अगर आप भी ये सब करते हैं ना तो आपको भी ये चीज़ बहुत फ़ायदा करने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो, यूज़फुल लगता हो, तो प्लीज़ इसको देखिए और इसको भी अपनी दिनचर्या में शामिल करिए। और कैसा लगा ये ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye.